Hello student, welcome back to my channel Samrat academy. Student, मेरा नाम आकाश। मेरे प्यारे बच्चे, जितने बच्चे 16 फरवरी का हिंदी का पेपर देने वाले हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जितना प्रश्न मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा सारे प्रश्न आप लोगों को याद होने चाहिए, सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और जरूर आप लोगों को 16 फरवरी को देखने को मिलेगा इस पेपर में। और आज की वीडियो में आप लोगों को 70 में 70 नंबर बिल्कुल पक्का कराने वाला हूँ। तो वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। समय बिल्कुल नहीं है, एक दिन का बस समय आप लोगों के पास, बस पूरे के पूरे संपूर्ण जितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ बस उतना ही तैयार आप लोगों के जाना है। पूरा दावे के साथ कह सकता हूँ कि 100 में 95 मार्क्स जरूर लेकर आएंगे। जितना वीडियो लगातार बनाऊंगा करंटली में सारे वीडियोस को आपको देखना है, सिर्फ वही वीडियो देख के आपको एग्जाम में जाना है, बस इतना याद रखिए, ठीक है। सारे टाइप के क्वेश्चन मैं कवर कराने वाला हूँ, ठीक है। आज मैं आप लोगों को महत्वपूर्ण आप लोगों के गद्यांश बताने वाला हूँ। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए है महत्वपूर्ण प्रश्न गद्यांश, जो कि आप लोगों के इस बार एग्जाम में 6 नंबर के लाएंगे। हर एक एक वीडियो में 2 घंटे में एक एक वीडियो डालूंगा और पूरे के पूरे टॉपिक को मैं समाप्त करने वाला हूँ, ठीक है। जैसे वीडियो में पूरा गद्यांश आप लोगों को क्लियर हो जाएगा, एक भी गद्यांश पढ़ने की जरूरत नहीं। अगला वीडियो पद्यांश पे, इसी तरह निबंध पे, जीवन परिचय पे, पूरे संस्कृत प्रश्न उत्तर में सब कुछ कराने वाला हूँ। लगातार वीडियो आएगी हमारे चैनल पे, लगातार आप निगाह गड़ाए रखिए हमारे चैनल पे कि कब वीडियो आने वाली है, तुरंत उसी को पढ़िए, वही याद करके आपको जाना है। तो चलिए मैं पहला आप लोगों को गद्यांश बताता हूँ जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कम से कम इस वीडियो में 4 ही आप लोगों के पास गद्यांश बताऊंगा, 4 ही गद्यांश आता है, तो अब ज्यादा बना, बताने की क्या जरूरत है, बस वही पढ़ के चले जाओ। देखो पहला, इससे पहले चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना। देखो पहला है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है यह, और नोट करते रहना। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और प्रवृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। यह आप लोगों के गद्यांश पूछा जाएगा, ठीक है। तो देखो एग्जाम में आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये तो हर साल आप लोगों के एग्जाम में आता है ये गद्यांश, ठीक है। देखो मैं पूरे अंडरलाइन किया हूँ, हालांकि आपके एग्जाम में 2 पार्ट में आता है। देखो यहाँ से लेके यहाँ तक रेखांकित अंश की व्याख्या, यह पहला है प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, और यहाँ से लेके आके द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या। अब एग्जामिनर क्या करता है कि कभी-कभी आपको प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या पूछ लेता है, कभी-कभी नीचे वाला दे देता है। इसलिए मैं दोनों बता रहा हूँ कि दोनों तैयार हो जाए, चाहे वो पहला पूछे तभी बता दोगे और नीचे वाला पूछेगा तभी बता दोगे, ठीक है। तो यह बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके नीचे प्रश्न पूछा रहेगा जिसका उत्तर देना पड़ता है आप लोगों को। जैसे पहला है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखिए, और दूसरा कि रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, और स में 3 प्रश्न है और तीनों में से एक प्रश्न आएगा, तीनों नहीं आता है, तीनों में से एक प्रश्न आएगा। जैसे तीनों प्रश्न में पहला है कि युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है, और दूसरा कि अच्छी संगति से होने वाले लाभों को उदाहरण देकर समझाइए, और तीसरा कि कुसंग का क्या प्रभाव होता है, ठीक है। इन तीनों में से कोई ना कोई एक आने वाला है। चलिए सबसे पहले आप लोग इस गद्यांश को उतार लो, ठीक है। मैं एक बार दिखाता हूँ फिर इसका सोल्यूशन बताता हूँ। पहले यही आप लोगों के लिए गद्यांश है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला, और इसका अ वाला हम लोग करने वाले हैं कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखिए, ठीक है। और जिसमें पाठ और लेखक का नाम लिखते हैं उसको हम संदर्भ बोलते हैं, ठीक है। तो मतलब संदर्भ लिखने के लिए बोला, जो कि दो नंबर के लिए आएगा। तो देखो संदर्भ कैसे लिखोगे, उत्तर में अ का हेडिंग डालोगे, संदर्भ लिखोगे। प्रस्तुत गद्य अवतरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित एवं हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित मित्रता नामक निबंध से अवतरित है, ठीक है। देखो इसमें आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी लिखे हैं और हिंदी के गद्यखंड से लिया गया है और मित्रता नामक निबंध से अवतरित है। इन्हीं तीनों को आपको ब्लैक पेन से हाईलाइटेड कर देना है, ठीक है। बस इन्हीं तीनों को देख के पूरे के पूरे नंबर दो नंबर आपको मिल जाएंगे संदर्भ में, ठीक है। तो संदर्भ आप नोट कर लो। अब देखो रेखांकित अंश की व्याख्या पूछा था ना, लेकिन यहाँ पे हम लोग दो रेखांकित अंश की व्याख्या देखेंगे। एक तो प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या जो कि यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। तो मैं एक बार पढ़ देता हूँ कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। यहाँ तक हम लोग व्याख्या देखने वाले हैं, जिसको हम बोलेंगे प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या। तो हेडिंग डालोगे प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, नोट करो। एग्जाम में दोनों नहीं देगा, एक ही देगा, या तो प्रथम पूछ ले या तो द्वितीय पूछ ले, दोनों में से कोई एक देगा। तो दोनों बता देता हूँ, कौन जानता है कौन दे दे। देखो तो प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या लिखेंगे कि शुक्ल जी कहते हैं कि बुरी संगति घातक बुखार के समान हानिकारक होती है। जिस तरह कोई व्यक्ति यदि भयानक ज्वर से ग्रसित हो तो वह ज्वर उसके शरीर और स्वास्थ्य को नष्ट कर देता है तथा कभी-कभी प्राण भी ले लेता है। उसी प्रकार बुरी संगति हमारी नैतिकता, सदाचार, मन तथा बुद्धि को नष्ट कर देता है। मतलब शुक्ल जी कहना ये चाह रहे हैं कि अगर बुरी संगति है तो बुरी संगति उसी प्रकार घातक है जिस प्रकार अगर आपको कोई घातक बुखार हो जाता है, टाइफाइड वगैरह जो कि सबसे हाई लेवल के होते हैं, जिससे वो, वो ज्वर आपको करता है, बुखार क्या करता है, आपके शरीर को नष्ट कर देता है, कभी-कभी तो प्राण भी ले लेता है। इसी प्रकार वो कह रहे हैं कि अगर बुरी संगति किसी दोस्त की, मित्र की मिल जाती है तो आप कभी जीवन में आगे नहीं बढ़ सकते हो, बल्कि आपको उन्नति के अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी और उससे बुरी संगति से यह होगा कि आपके नैतिकता और सदाचार और जो मन बुद्धि है वो धीरे-धीरे नष्ट होने लगती है। यही कहना चाह रहे हैं, ठीक है। बस इसको नोट कर लो और अपनी भाषाओं से उसको अपने तरीके से अपने एग्जाम में व्यक्त कर देना, ठीक है। कोई जरूरत नहीं कि हुआ यही लिखोगे, बस आप इसके भावार्थ को समझ लो और इसी प्रकार जो भी आपके मन में जो भी आपका भावार्थ रहेगा वही व्यक्त कर देना। चलो तो ये हो गया। आगे हम बात करें तो द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक है, पढ़ता हूँ कि किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी जो उसे निरंतर उन्नति को उठाती जाएगी। अब इसका देखने वाले हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हेडिंग डालो द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या और नोट करो। लिखा है कि मानव जीवन में युवा अवस्था सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है। युवा अवस्था जब हम लोग सोलह से लेकर अठारह वर्ष के बीच होते हैं तो युवा जो अवस्था होती है वो कह रहा है कि सर्वाधिक महत्वपूर्ण होती है उस समय। और कुसंगति मतलब कुसंगति मतलब गलत संगत वाले लोगों के साथ, कुसंगति किसी युवा मनुष्य की सारी प्रगति को उसी तरह रोक लेती है जिस तरह पैर में बंधा हुआ भारी पत्थर किसी व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देता, वरना प्राय उसे गिरा भी देता है। इसी प्रकार कुसंगति में लिप्त मनुष्य का पतन होने लगता है। मतलब कहने का मतलब ये चीज कह रहा है कि युवा जो अवस्था होता है बहुत महत्वपूर्ण होता है, और अगर उस युवा अवस्था में अगर बुरी संगति में अगर फंस जाते हो तो वो आपको आगे बढ़ने ही नहीं देता है। और उदाहरण पे उन्होंने ये लिया है कि जिस प्रकार कोई भारी पत्थर आपके पैर में बांध दिया जाए तो भारी पत्थर आपको आगे बढ़ने नहीं देगा, अगर ज्यादा प्रयास भी करोगे तो वो आपको गिरा देगा। उसी प्रकार कह रहे हैं यहाँ पे शुक्ल जी की कुसंगति में जो लिप्त मनुष्य का पतन होने लगता है धीरे धीरे, और वह दिन प्रतिदिन पतन के मार्ग पर अग्रसर होता रहता है, मतलब चलता रहता है। और इसके विपरीत अगर इसके विपरीत अगर अच्छी संगति मिल जाती है तो क्या होगा, तो वही कह रहे हैं कि इसके विपरीत अगर अच्छी संगति हमारे लिए एक ऐसी सुदृढ़ बाह अर्थात सहारा होती है जो हमें गिरने नहीं देती। अगर अच्छी संगति तो आपको गिरने ही नहीं देगा, ठीक है, आपको गलत मार्ग से अच्छे मार्ग पर ले जाएगा, अपितु उन्नति के पथ पर निरंतर आगे बढ़ाती है, मतलब आपके जो भी लक्ष्य है उसमें मदद करेगा, उन्नति को और आपको आगे बढ़ाती जाएगी, जो हमें गिरने नहीं देती और जीवन को शुद्ध और सात्विक और उन्नत बनाती है। तो ये आप लोगों का रेखांकित अंश का व्याख्या, द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या। तो चाहे वो प्रथम पूछ ले या द्वितीय पूछ ले, दोनों पूछ लेगा, दोनों का भावार्थ आपने समझ लिया, अर्थ समझ लिया, व्याख्या समझ लिया है और लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको मैं साइड करता हूँ और तीन प्रश्न यहाँ दिया था, तीनों में से कोई एक प्रश्न देगा। जैसे पहला है, युवा पुरुष की संगति के बारे में क्या कहा गया है, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखोगे कि युवा पुरुष की जो बुरी संगति उसे अवनति के गड्ढे में प्रतिदिन गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो उसे निरंतर उन्नति की ओर अग्रसर करेगी। ये तो हमने व्याख्या में ही आप लोगों को बता दिया है, ठीक है। और दूसरा प्रश्न पूछा है कि अच्छी संगति से होने वाले लाभों को उदाहरण देकर समझाइए। तो लिखेंगे हम लोग कि अच्छी संगति जो है ना, सहारा देने वाली बाह के समान होती है, जो व्यक्ति की जीवन रक्षक और उसे उन्नति की ओर ले जाने वाली होती है। और तीसरा यह कि कुसंग का क्या प्रभाव होता है, तो जब यह प्रश्न आ जाएगा तो लिखोगे कि कुसंग का जो प्रभाव होता है ना, बहुत भयानक होता है, और यह मनुष्य की नैतिकता और अच्छे आचरणों को नष्ट कर देता है, और इसके साथ साथ वह उसकी बुद्धि का भी क्षय करता रहता है। तो देखो अब जाके यह पहला गद्यांश आप लोगों को कंप्लीट हुआ। इस तरह लिखोगे पूरा तब टोटली आप लोगों को छह नंबर मिलने वाले हैं एग्जाम में। तो ये पहला गद्यांश जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमने बता दिया आप लोगों को। अब हम दूसरे गद्यांश की तरफ बढ़ेंगे, उसको नोट करो, उसको याद करो। चार बताऊंगा, चार के अलावा आएगा ही नहीं, बस उसको ही बढ़िया से पढ़ के चले जाना, ठीक है। चलिए अब दूसरा हम लोग गद्यांश देखते हैं। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, दूसरा दूसरा भी मित्रता चैप्टर से ही लिया गया है, ठीक है। क्या है कि विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साहित होंगे तब हमें उत्साहित करेंगे। सारांश यह है कि वे हमें उत्तम पूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर तरह से सहायता देंगे। सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है। अच्छी से अच्छी माता का धैर्य और कोमलता होती है। ऐसी मित्रता करने का प्रयत्न प्रत्येक पुरुष को करना चाहिए। तो ये जो गद्यांश है वाकई में कमाल का गद्यांश है। दो ही गद्यांश जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मित्रता का, ठीक है, जो हमने पहला बताया है और इस बता रहा हूँ, बस मित्रता में दो ही आप लोगों को गद्यांश पढ़ के जाने हैं, ठीक है। चलो अब इसके नीचे भी प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। देखो पहला प्रश्न यह है कि प्रस्तुत गद्यांश के पाठ और लेखक का नाम लिखिए। चलिए इसको पहले हल करते हैं, तो उसको संदर्भ बोलते हैं। संदर्भ हेडिंग डाला और वही संदर्भ रहेगा जो पहले वाले का था। प्रस्तुत गद्य अवतरण आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित एवं हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित मित्रता नामक निबंध से अवतरित है, ठीक है। वही चीज आचार्य आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी लिखे हैं, हिंदी गद्य खंड से लिया गया है, मित्रता नामक निबंध से अवतरित है, बस। अब देखो व्याख्या देखेंगे तो इसके भी दो व्याख्या है, एक प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, एक द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या। दोनों में से कोई एक दे देता है, ठीक है। बहुत बार पहली बार भी दे दिया, बहुत बार दूसरा वाला भी दे दिया, तब कौन जानता है कि दे दे, पहला दे दे कि दूसरा दे दे, इसलिए दोनों में बता रहा हूँ। तो पहला देखने वाला है यहाँ तक, ठीक है। मैं पढ़ता हूँ कि विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषध है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार को पैर रखेंगे तब वो हमें सचेत करेंगे, जब हम उत्साहित होंगे तब वो हमें उत्साहित करेंगे, ठीक है। अब इसका व्याख्या देखने वाले हैं, तो हेडिंग डालेंगे प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या। नोट कीजिए यहाँ पे। आचार्य शुक्ल जी कहना है उनका कि जिस प्रकार अच्छी औषध, औषध मतलब दवाइयां, जिस प्रकार अच्छी दवाइयां आपके शरीर को अनेक प्रकार के रोगों से बचाकर स्वस्थ बना देती हैं, उसी प्रकार विश्वसनीय मित्र अनेक बुराइयों से बचाकर हमारे जीवन को उन्नत और सुंदर बनाता है। और हमारा मित्र ऐसा होना चाहिए जिस पर हमें यह विश्वास हो कि वह हमें सदा उत्तम कार्यों में लगाएगा, वो, वो मतलब कभी गलत मार्ग पे मुझे नहीं ले जाएगा, ठीक है। हमारे मन में अच्छे विचारों को उत्पन्न करेगा, वह बुराइयों और गलतियों से हमें बचाता रहेगा और हम में सत्य और मर्यादा के प्रति प्रेम को क्या करेगा, विकसित करेगा और उनमें किसी तरह की कमी नहीं आने देगा। वह यदि हम बुरे मार्ग पर चलेंगे तो हमें उससे हटाकर सन्मार्ग मतलब अच्छे मार्ग पर चलने की प्रेरणा देगा। और जब कभी हम उद्देश्य के प्रति निराशा उत्पन्न होंगी तो वह आशा का संचार कर अच्छे कार्यों के प्रति हमारा क्या करेगा, सहारा देकर उत्साह बढ़ाएगा। बस यही है प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, नोट कर लो। बस इसी को पढ़ के एक बार पढ़ लो, दिमाग में फिट हो जाएगा, बस लिख देना। कोई जरूरी नहीं है कि मैं कह रहा हूँ कि नोट कर लो, इसी को एकदम हूबहू याद करके जाना। एक बार भावार्थ को समझ लो, कहना क्या चाह रहा है, बस जाके व्यक्त कर देना, ठीक है। चलो अब द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या, जो कि सबसे ज्यादा यही पूछा जाता है, सबसे ज्यादा यहाँ से लेकर कि सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है, अच्छी से अच्छी माता का धैर्य और कोमलता होती है। ऐसी मित्रता करने का प्रयत्न प्रत्येक पुरुष को करना चाहिए।
चलिए, ये द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या है, यहाँ पे हेडिंग डालिए द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या और नोट कीजिए। लिखेंगे कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का कहना है कि जिस तरह कुशल वैद्य नाड़ी देखकर तत्काल रोग का पता लगा लेता है, उसी प्रकार अगर सच्चा मित्र जो है ना हमारे गुणों और दोषों को परख लेता है, और जिस प्रकार अच्छी माता धैर्य के साथ सभी कष्टों को सहन कर मधुर व्यवहार करती है, उसी प्रकार सच्चा मित्र जो है अपने मित्र को बड़े धैर्यपूर्वक कुमार्ग मतलब कुमार्ग मतलब गलत रास्ते से हटाकर स्नेह के साथ अच्छे मार्ग पर लाता है। और अतः हमें ऐसा मित्र चुनना चाहिए जिस पर हमें यह विश्वास हो कि हमें कुमार्ग से हटाकर सुमार्ग मतलब अच्छे मार्ग पर ले जाएगा वो। ठीक है, बस ये द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या है। अब इसके नीचे भी प्रश्न दिए हैं, ठीक है, दो प्रश्न दोनों में से कोई एक ही पूछेगा। चलिए देखिए, पहला प्रश्न पूछा है कि व्यक्ति को अपने मित्रों से कैसी उम्मीद रखनी चाहिए। ठीक है, जब यह प्रश्न आ जाएगा तो उसका उत्तर कैसे लिखोगे, तो लिखोगे कि हमें अपने मित्रों से आशा करनी चाहिए कि वे हमारे दोषों को, त्रुटियों से हमें सतर्क करेंगे, सतर्क करके बचाएंगे और हमें सत्य और मर्यादा के भाव को पुष्ट करेंगे और सदैव कुमार्ग के प्रति, कुमार्ग मतलब गलत रास्तों के प्रति हमें सचेत करेंगे और कर्मशील बनने में हमें क्या करेंगे, उत्साहित करेंगे। ठीक है, चलिए इसका यह अर्थ होता है। दूसरा अगर पूछ ले कि एक सच्चा मित्र किसे कह सकते हैं, तो वो जब यह प्रश्न आ जाएगा तो आप उत्तर इस प्रकार लिखोगे कि एक सच्चा मित्र जो है उत्तम पूर्वक जीवन निर्वाह करने में मदद करता है और कुमार्ग गलत रास्ते पर चलने से हमें रोकता है और एक सच्चा मित्र सदैव जो है ना उत्साहित करता है। ठीक है, तो यह था आप लोगों का दूसरा गद्यांश जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मित्रता चैप्टर से। अब हम बात करेंगे ममता चैप्टर के, जो कि सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। ममता चैप्टर का जो मैं आप लोगों को गद्यांश बताऊंगा बस उसी को रट के जाना है। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, अब हम देखते हैं यहाँ पे तीसरा गद्यांश जो कि ममता चैप्टर से लिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है कि हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस। पिताजी क्या भीख न मिलेगी? क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर न बचा रह जाएगा जो ब्राह्मण को दो मुट्ठी अन्न दे सके? यह असंभव है। फेर दीजिए पिताजी, मैं कांप रही हूँ और इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है। यह बहुत ही ज्यादा कमाल का है, ठीक है, और इसे आपको याद करना ही पड़ेगा मेरे प्यारे बच्चों अगर अच्छा नंबर लाना चाहते हो तो। इसके नीचे भी प्रश्न दिए गए हैं, जैसे पहला ही प्रश्न पूछ लिया हमसे कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो चलिए संदर्भ लिखते हैं। तो देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे हम लोग, यहाँ पे संदर्भ हेडिंग डालेंगे, लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यावतरण हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित ममता नामक कहानी सुधृत है और इसके जो लेखक है ना छायावादी युग के प्रवर्तक कौन, श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। ठीक है, चलिए तो ये तो आप लोगों का संदर्भ हो गया। और इसमें अब देखने वाले हम लोग रेखांकित अंश की व्याख्या। इसमें भी द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या कभी कभी ऊपर वाला दे देता है, कभी कभी नीचे वाला, इसलिए मैं दोनों बता रहा हूँ। पहला देख रहे हैं, हे भगवान तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परम पिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस। अब इसका आएगा तो कैसे आप करोगे व्याख्या, तो प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या हेडिंग डालो लिखो।
कि लेखक जयशंकर प्रसाद जी का कहना है कि जब हम ममता ने सोने के आभूषणों से भरा हुआ थाल देखा तब वो हतप्रभ हो गई और वो आश्चर्य प्रकट करती हुई कहती हैं कि अपने पिता से वो कहती हैं कि आप जो हैं विपत्ति के लिए इतने धन का संग्रह क्यों कर रहे हैं, भगवान की इच्छा के विरुद्ध आपने यह बहुत बड़ा क्या किया है, दुस्साहस किया है। ठीक है, तो ये प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, इसको नोट कर लो, अच्छे से याद कर लेना। ठीक है, आगे अगर हम बात करें यहाँ तक कि फेर दीजिए पिताजी मैं कांप रही हूँ और इसकी चमक आंखों को अंधा बना रही है, तब हम कैसे लिखेंगे, इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, चलो नोट करो। द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या नोट कीजिए कि थाल में रखे हुए सुवर्ण मतलब सोने के सिक्के जो कि ममता के पिता ने शेरशाह से घूस के रूप में स्वीकार किए थे, उनकी जो चमक है ना ममता की आंखों को अंधा बना रही थी। और ममता का मानना था कि विधर्मियों से लिया गया जो घूस होता है, तो विधर्मियों से लिया गया घूस का धन जो है विपत्ति का साधक होता है कि अगर विधर्मियों से अगर आपने घूस लिया है तो जरूर आपके जीवन में विपत्ति आएगी। तो उनका मानना, ममता का मानना यह था। तो ये द्वितीय रेखा रेखांकित अंश की व्याख्या है। अब इसके नीचे स वाला में दो प्रश्न दिया, दोनों में इसको एक ही प्रश्न पूछता है। जैसे अपने पिता का कौन सा कृत्य ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कि अपने पिता के द्वारा शेर शाह से उत्कोच के रूप में, उत्कोच मतलब घूस के रूप में लिया गया सुवर्ण तो सोने के सिक्के ममता को परम पिता की इच्छा के विरुद्ध लगा था। दूसरा है कि गद्यांश में किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है, तो हम लोग लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश में ममता के पिता के द्वारा विधर्मी शेरशाह से घूस ले लेने के कार्य को ममता ने भगवान की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। ठीक है, जो कि शेरशाह से उसके पिता, ममता के पिता जो थे वो सोने के थाल ले लिए थे घूस के रूप में, उसी को कह रहा है कि उसे भगवान की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। तो ये भी गद्यांश संपूर्ण रूप से क्लियर हो गया। ठीक है, अब हम अगला गद्यांश बताने वाले हैं जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, चलिए उसको देखते हैं। देखिए चौथा मेरे प्यारे बच्चों जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए, जहां खंभों पर उभरी मूर्तें विहस उठी, भीतर की समुचित दीवारें और छतें रगड़ कर चिकनी कर ली गईं और तब उनकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। पहले प्लस्तर लगाकर आचार्यों ने उन पर लहराती रेखाओं में चित्रों की काया सिरज दी, फिर उनके चेले कालवंतों ने उनमें रंग भरकर प्राण फूंक दिए, फिर तो दीवारें उमंग उठी और पहाड़ जो है पुलकित हो उठे। बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों। अब देखिए इसके नीचे भी प्रश्न पूछा गया है, जैसा पहला प्रश्न है कि प्रयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। ठीक है, तो चलिए इसका संदर्भ लिखते हैं, पहले आप इसको नोट कर लो, पूरा दिख रहा है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अब इसका मैं संदर्भ लिखने वाला हूं।
तो यहाँ पे संदर्भ हेडिंग डालिए, लिखिए कि प्रस्तुत गद्यावतरण हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्यखंड में संकलित भारतीय पुरातत्व के महान विद्वान श्री भगवत शरण उपाध्याय द्वारा लिखित अजंता शीर्षक निबंध से उद्धृत है। अजंता चैप्टर से लिया गया है और जिसके लेखक जो है श्री भगवत शरण उपाध्याय जी हैं और यह बहुत इंपॉर्टेंट है अजंता चैप्टर से यह जो गद्यांश है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखोगे तो दो नंबर आपको संदर्भ में मिल जाएंगे। फिर रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ तक यही बार बार पूछता है कि भीतर की समुचित दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गई और तब उनकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। तो लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या में कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक का कहना है कि गुफा की जो भीतरी दीवारों और छतों को विधिवत रगड़ रगड़ कर चिकना बना लिया गया, तत्पश्चात उस चिकनी पृष्ठभूमि पर चित्रकारों के द्वारा अनेकानेक चित्र बना दिए गए, जिनको देखकर ऐसा लगता है कि मानो चित्रों की एक नई दुनिया निर्मित कर दी गई हो। ठीक है, कह रहे हैं कि पहले तो यह हुआ कि गुफा की जो भीतरी दीवारें थी उसको पहले रगड़ रगड़ कर चिकना बनाया गया, फिर चिकनी जो पृष्ठभूमि थी उस पर चित्रकारों को बुलाया गया और अनेक प्रकार के सुंदर सुंदर चित्र बनाए दिए गए उस पर, और इस प्रकार लग रहा था चित्र बनने के बाद कि मानो कि एक नई दुनिया निर्मित कर दी गई हो। ठीक है, यह उसका व्याख्या है। आगे हम बात करें तो सौ वाला प्रश्न देखते हैं, उसके नीचे एक प्रश्न और पूछा था, सौ वाला प्रश्न है कि पहाड़ों को जीवंत कैसे बनाया गया, गद्यांश के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो हम लोग लिखेंगे इसको यहाँ पे कि पहाड़ों को काटकर जो भवन का रूप दिया गया और दीवारों, छतों और खंभों को चिकना कर उन पर सजीव चित्र निर्मित किए गए, चित्रों में रंग भरा गया और इस प्रकार पहाड़ों को जीवंत बना दिया गया। ठीक है, तो यहाँ पे ये भी संपूर्ण रूप से क्लियर हो गया। तो मेरे प्यारे बच्चों, चार महत्वपूर्ण गद्यांश हमने बताया, इससे बाहर नहीं जाएगा। आप अच्छे से इसको अच्छे तरीके से याद कर लो, एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ लो, प्रैक्टिस कर लो इन चीजों की। ठीक है, तो I hope आपको क्लियर हो गया। लगातार वीडियो हमारे चैनल पे हर एक दो घंटे तीन घंटे के बाद अपलोड होगी, जो कि हर एक टॉपिक की अलग अलग होगी। अब बस उसी को पढ़ के आप पूरे के टॉपिक क्लियर हो जाएगा और जाके पेपर में बैठ के पूरा का पूरा लिख कर चले आइएगा। तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो और मिलेंगे एक प्यार से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।